नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में, जहां पर आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज मिलती रहती है। तो दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं Yes Bank के बारे में, क्योंकि इसका बड़ा इवेंट आने वाला है, AGM मीटिंग आने वाली है और वहीं पर आज बैंक ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पर बंद हुआ है। आप देखिए 13.90, यानी जो 14 रुपीस का लेवल था, तकरीबन 20 दिन से ज़्यादा हो गए हैं, उस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहा था स्टॉक पर। आज देखिए आप कि पहले 13.95 को इसने दो बार टेस्ट किया, उसके बाद 13.90 के नीचे बंद हुआ। तो देखेंगे हम इसके इम्प्लीकेशंस क्या होंगे, आगे क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, नीचे आए तो क्या करना चाहिए और अगर ऊपर की तरफ गया तो वहां पर आपको क्या करना चाहिए। तो ये सब हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे इसके क्या लेवल्स हैं, कहाँ पर ज़्यादा वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है। तो आप एनएससी पर अगर देखें ट्रेड तो देखिए आप इसकी वॉल्यूम लगातार कम होती जा रही है पिछले कुछ दिनों से, और वही इसके प्राइस एक्शन में भी दिख रहा है हमें, बहुत सीमित रेंज में घूम रहा है। यहाँ आप देखिए छः करोड़ छियासी लाख के आसपास शेयर्स ट्रेड हुए हैं और काफ़ी भारी अमाउंट आप देख सकते हैं, साढ़े तीन करोड़ से ज़्यादा शेयर्स उठाए गए हैं, 52.42% की डिलीवरी। और volume weighted average price V WAP आपको 14.01 देख रहे हो मिल रहा होगा। तो इस प्राइस के आसपास ज़्यादा ट्रेडिंग हुई है आज इसमें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, हम काफ़ी दिनों से डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पे इस प्राइस को लोगों ने अपना सपोर्ट बनाकर रखा है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ और दोस्तों कि ये जो प्राइस है ये एकदम एंड में आया है, तो आप देख सकते हैं अभी यहाँ से बताना मुश्किल है क्या ये ट्रेंड नीचे जाएगा कि नहीं, तो वहां पर हम चार्ट की हेल्प लेंगे। पर अगर और 3 से 4 घंटा ये प्राइस टेस्ट करता तो हमें पता लग जाता कि कितना सॉलिड सपोर्ट है 14 रुपए का। वो तो आने वाले दिनों में पता लगेगा और AGM मीटिंग भी इसके ट्रेड में काफी असर करेगी। मैं इसका चार्ट दिखाऊं आपको तो आप याद करिए मैंने आपको बताया था क्या पैटर्न बनता दिख रहा है इसमें डिसेंडिंग ट्रायंगल का। तो यहाँ से देखिए आप बहुत ही अच्छे से एक शानदार ट्रायंगल बनता दिखाई दे रहा है हमें, जहाँ सपोर्ट बरकरार रहा। 2 से 3 बार टेस्ट हुआ ये लेवल है, आप देख सकते हैं चौदह रुपये दस पैसे का, और बीच में 2 बार जो चौदह रुपए के लेवल है वो भी टेस्ट किया था बैंक ने। तो यहाँ आप देख सकते हैं आज वापस उसी लेवल पर बंद हुआ है, उससे भी तकरीबन 5 से 10 पैसे नीचे बंद हुआ है। तो मैंने आपको बताया था और अभी भी यही बता रहा हूँ कि जब ऐसा ट्रायंगल बनने को पैटर्न आता है और जब वो सिकुड़ता जाता है, विड्थ कम होती जाती है, तब एक ब्रेकआउट देखने को मिलता है। और अगर लंबे टाइम से नेगेटिव ट्रेंड चल रहा हो, रेंज ज्यादा हो, तो वहां से उम्मीद रहती है बेरिश मोमेंटम ही आएगा। पर यहाँ आप देखिए कि बैंक ने एक अच्छी रैली दी थी। यहाँ देखिए बारह रुपए के आसपास से जो एफपीओ प्राइस था उसके बाद भी सत्रह रुपए तक गया था, उसकी वजह से काफी वोलेटिलिटी रहेगी इस बैंक में एक दो दिन में, ऐसी उम्मीद है। और यहाँ से अब बैंक जो भी दिशा में जाता है, जो भी दिशा में 4 से 5% कवर करता है, वो इसकी अब ट्रेडिंग लाइन होने वाली है अगले कुछ टाइम के लिए। तो यहाँ पर अब आप सतर्क हो जाइए। और इससे मेरा ये मतलब नहीं आप सब कुछ बेच के आज ही निकल जाए इस बैंक से कि बैंक डूबने वाला है, बिल्कुल नहीं दोस्तों। इसने अच्छी रैली ऊपर बनाई थी तो उस प्राइस तक पहुंचने के लिए धीरे धीरे सपोर्ट क्रिएट करेगा। चौदह रुपए का क्या शानदार सपोर्ट क्रिएट किया था बैंक ने, तो अब आगे आने वाले दिन बताएंगे कि चौदह रुपए का सपोर्ट काफी इंपॉर्टेंट था या वो रेजिस्टेंस की तरह बन जाएगा। तो डिसेंडिंग ट्रायंगल का एग्जांपल मैं आपको फिर दिखाता हूँ। ये देखिए आप, ये चार्ट है कंपनी का गोल्डमैन सैक्स का, बाहर की कंपनी है, पर आप देखिए चार्ट फॉर्मेशंस और ट्रेडिंग पैटर्न सेम ही रहते हैं, आप कोई भी स्टॉक ले लीजिए। तो यहाँ पर आप देखिए डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बना दिखाई दिया था, उससे पहले भी स्टॉक काफी टाइम से डाउन रेंज में चल रहा था। यहाँ पर 246 से लेकर तकरीबन इसने बेस बनाया था 234 का, और उसके बाद दो से तीन बार टेस्ट किया इसने बेस, जैसे कि अभी Yes Bank चौदह रुपए को टेस्ट कर रहा है। पर इसमें ये उम्दा बात है कि ये इस बेस से नीचे नहीं गया था और उसके बाद इसमें अपर मूवमेंट आया था। वहीं मैं आपको दूसरे टाइप का चार्ट दिखाता हूँ, तो आप यहाँ देखिए, यहाँ भी एक डिसेंडिंग ट्रायंगल बनता दिखाई दे रहा है। यहाँ पर देखिए सेम बेस बनाया था, ये ब्रिटिश पाउंड का है, तो यहाँ पर एक हाई पर गया था, वहां से सेम बेस को, सेम सपोर्ट को बार बार टेस्ट किया और एक बार जब उसके नीचे ब्रेकआउट हुआ तब डाउनवर्ड फॉल आ गया था। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, जब ये सपोर्ट काफी बार टेस्ट हो जाता है तब एक ना एक जगह ब्रेकआउट जरूर आता है। और यहाँ पर नीचे की संभावना क्यों है दोस्तों, क्योंकि अभी Yes Bank के रिजल्ट्स आने में काफी समय है, एक से डेढ़ महीना लग जाएगा, सितंबर खत्म होना है अभी। और उसके बाद बैंकिंग सेक्टर आप जानते हैं मॉरेटोरियम की वजह से और एनपीएस काफी इंक्रीज होते जा रहे हैं। हालांकि Yes Bank ने शानदार रिकवरी की है, पिछली बार पॉजिटिव दिखाया रिजल्ट, पर अभी भी लंबा समय जाना बाकी है। अगली बार अगर पॉजिटिव रिजल्ट आ गया तो आप मान सकते हैं आराम से बहुत ऊपर बेस बना लेगा। तो यहाँ पर मेरा राय आपको ये होगी, अगर आपने होल्डिंग कर रखी है चौदह रुपए पंद्रह रुपए के आसपास, तो आपको अभी होल्ड ही रहना चाहिए इस बैंक में। एक बार मूव आ जाने दीजिए नीचे का। एक बात और देखने लायक है कि बारह रुपए पर एफपीओ प्राइस था, वहां बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस ने खरीदा था और उसके बाद दस रुपए के प्राइस तक गया था ये नीचे, तो वहां पर भी एक भारी अमाउंट में शेयर्स खरीदे गए थे जिसने इसको ऊपर की तरफ ड्राइव किया था। तो नीचे की तरफ से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स हैं इसके पास, तो इसलिए नीचे की तरफ काफी मजबूती है। अब एक चीज आप देख सकते हैं, AGM मीटिंग, वहां पर कोई बड़ी पॉलिसी निकाली जाती है, कोई बड़ी खबर सुनाई जाती है कि कोई चेंजेस लाने वाले हैं बैंक में, कुछ इन्वेस्टमेंट होने वाली है, तो कुछ भी हो सकता है, वो जैसा मार्केट उसको लेगी वैसा ही प्राइस एक्शन आएगा। तो यहाँ पर आपको अभी एक से दो दिन का और वेट करना चाहिए, AGM मीटिंग हो जाने दीजिए, कूल डाउन हो जाने दीजिए, उसके बाद हमें क्लियर हो जाएगा कहाँ जाएगा। और मैंने आपको बता दिया अगर ऊपर की तरफ वैली भी गई तो ऐसा नहीं करना है, सोलह रुपये सत्तर रुपये अगर फिर चला गया तो ऐसा नहीं करना है आप हाई प्राइस पर खरीद लें, बिल्कुल नहीं, क्योंकि बैंक का चार्ट हमें साफ बता रहा है कि बैंक का चौदह रुपये पर एक बड़ा सपोर्ट है। और उसके बाद क्या सपोर्ट्स हैं, तो उसके लिए मैं थर्टी मिनट चार्ट खोल देता हूँ। थर्टी मिनट का गैप्स है इसमें कैंडल में, तो यहाँ आप देखेंगे कि बैंक ने अभी चौदह रुपये का सपोर्ट हम डिस्कस कर रहे हैं, उससे पहले जब रैली आई थी आप यहाँ देख रहे हैं डेट पच्चीस अगस्त के आसपास, तो यहाँ पर एक बढ़िया सपोर्ट बनाया था बैंक ने चौदह रुपये साठ पैसे के आसपास। और उसके बाद डायरेक्ट जो बड़ा सपोर्ट दिखता है जहां से बार बार बाउंस बैक हो रहा है वो आपने देखा चौदह रुपए का है। और यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर हमें कंसोलिडेशन होता दिखा था चौदह रुपये तीस पैसे। तो अगर ऊपर की तरफ बढ़ेगा तो आपको फिर दो से तीन शानदार सपोर्ट मिल जाएंगे। तो इसलिए मैं आपको इस बैंक में हमेशा होल्ड की राय देता हूँ, और वो भी एक से दो क्वार्टर के लिए, कि अभी बैंक को इंप्रूव हुआ है नहीं वो रिजल्ट ही बताएंगे। और एक और चीज जो कोविड सिचुएशन है उसने Yes Bank को नहीं सभी बैंक्स को इफेक्ट किया है। तो अगर नॉर्मल सिचुएशन होती तो वहां पर तो हमें पता लग जाता है कि दो क्वार्टर में अगले की बैंक रिकवर करेगा या नहीं, लोग डिपॉजिट कर रहे हैं या नहीं।
पर अभी कोविड सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी, जब बैंक्स वापस नॉर्मली काम करने लगेंगे तब हम अच्छे से कंपैरिजन कर पाएंगे। तो फिलहाल की प्राइस एक्शन स्ट्रेटेजी मैंने आपको बताई कि अगर नीचे जाता है तो एफपीओ प्राइस के पास काफी बड़ा सपोर्ट है। अगर आप बड़े रिस्क टेकर हैं तो दोस्तों पहली बात तो इसमें इतना ही इन्वेस्ट करिए जितना आप रिस्क कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि मुझे आज ही 2 लाख को 4 लाख बनाना है। आप अगर 1000 रुपए कर सकते हैं रिस्क तो 1000 रुपए करिए, 500 रुपए कर सकते हैं तो 500 रुपए करिए। और उसके बाद आप जितना रिस्क पैसा कर सकते हैं उसको एफपीओ प्राइस के आसपास खरीदिए अगर ये डाउनवर्ड ट्रेंड जाता है, क्योंकि यहाँ से दोस्तों ब्रेकआउट दिखाना पड़ेगा Yes Bank को। मैंने आपको कई चार्ट्स दिखाते हैं, जब भी ऐसा पैटर्न बनता है एक ना एक ब्रेकआउट जरूर आता है। अब उम्मीद है कि AGM मीटिंग के आसपास इस बैंक में काफी हलचल होने वाली है, पर आप उसको नॉइज की तरह समझिए क्योंकि 1 से 2 दिन में इसमें हलचल हो सकती है, रेंज बढ़ सकती है, पॉसिबिलिटी बता रहा हूं मैं, पर उससे आपको एक्साइट नहीं होना। एक बार AGM मीटिंग हो जाने दीजिए, तब ये प्राइस एक्शन कहाँ कंटिन्यू होता है अब हम अच्छे से क्लैरिफाई कर पाएंगे। तो मैं आपको बता दिया था पिछली वीडियो संडे को डाली थी कि इस हफ्ते कोई बड़ा मूव आ सकता है और यहाँ पर एक बड़ा सपोर्ट तो तोड़ा है बैंक ने, मूव किस तरफ जाता है वो देखने लायक बात होगी। और एक और जो न्यूज आ रही है इस बैंक के लिए कि Yes Bank के सीईओ और एमडी प्रशांत कुमार जी ने क्या कहा है, तो उन्होंने कहा है कि बैंक एक रिकवरी ड्राइव पर है, बहुत सारे जगह से जहां पे डिफॉल्ट हुए थे वहां से बैंक लगा हुआ है अपना पैसा रिकवर करने में, कुछ परसेंटेज रिकवर होता जा रहा है हर जगह से। और वहां इनकी तरफ से इंपॉर्टेंट बात बताई जा रही है दोस्तों, जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि pandemic has led to delay in recovery, जो पेंडेमिक है कोविड का उसकी वजह से काफी डिले आ रहा है रिकवरी में। यानी इनको उम्मीद थी कि अगर नॉर्मल सिचुएशन होती तो और अच्छे से पैंतरे लगाकर बैंक को रिवाइव कर सकते रहे स्ट्रेटेजीज के अकॉर्डिंग, पर यहाँ पर पेंडेमिक की वजह से ऑलरेडी डाउन है बैंकिंग सिस्टम का बिजनेस, रेट्स कट हो रहे हैं और वहीं पर प्रोविजंस रखे जा रहे हैं, यानी कोविड से डिले करने के लिए जो एनपीएस क्रिएट होंगे उसके लिए बैंक को प्रोविजन रखने पड़ेंगे, वो भी आपको बैलेंस शीट में साफ दिखाई देगा। तो उनकी तरफ से बोला कि रिकवरी टारगेट है वो एंटायर स्ट्रेस बुक के लिए। तो आपने देखा Yes Bank की जो एनपीए बुक है, जो स्ट्रेस बुक है, वो बहुत बड़ी है। तो उन्होंने कहा कि जो पूरी बुक है स्ट्रेस बुक, उस पूरे के लिए रिकवरी की जाएगी, लेकिन टाइमिंग का इशू है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कोविड सिचुएशन की वजह से स्लो डाउन हो गया। उनकी तरफ से बताया जा रहा है कोविड की वजह से जो इनके इस ईयर के टारगेट्स है वो स्लो डाउन हो गए हैं। और यहाँ उनकी तरफ से बड़ा दावा किया जा रहा है कि इसी साल करंट ईयर यानी इस साल के एंड तक लगा लीजिए दिसंबर 2020 तक ये काफी हद तक रिकवर कर जाएंगे। तो एक पॉजिटिव न्यूज है। और मैं बता रहा हूँ दोस्तों कि कोई भी मूवमेंट नीचे या ऊपर वाली इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होगी बैंक के लिए जितना इसके रिजल्ट्स होंगे। और दूसरी बात कही जा रही है इनकी तरफ से ऑपरेटिंग कॉस्ट, तो यहाँ पर एक्सपेंसेस कम करने की बात कही जा रही है। तो इनकी तरफ से बताया जा रहा है कॉस्ट रिडक्शन करना चाहते हैं at least 10% year on year, यानी पिछले साल जो इस क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे उसका 10% डाउन लाना चाहते हैं। पर इनकी तरफ से बोल रहे हैं कि कोविड की वजह से सब कुछ वैसे वर्क नहीं कर रहे जैसे करना चाहिए था, क्योंकि आपको मैंने अभी बताया प्रोविजंस रखे जाएंगे तो जो भी अमाउंट होगी काफी बड़ी होगी प्रोविजंस के लिए, और जब वो लोन रिकवर हो जाएंगे वहां पर फिर आपको पॉजिटिव दिखाई देगा बैलेंस शीट में। तो देखिए आप बोला जा रहा है इनकी तरफ से कि ऑलरेडी प्रोविजन कवरेज है 76% लोन बुक का, तो काफी बड़ी अमाउंट का लोन बुक का कवरेज पहले ही है प्रोविजंस में। और एक और बात इंपॉर्टेंट बोली जाए कि जो लोन बुक है जिसमें 76% कवरेज है, वहां पर बताया जा रहा है 60 से 65 है लोन गिवन डिफॉल्ट। तो उनको उम्मीद है कि अभी मॉरेटोरियम की वजह से और जो पहले Yes Bank के इश्यूज रहे हैं उसकी वजह से 60 से पैंसठ परसेंट तक है अराउंड लॉस गिवन डिफॉल्ट। तो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, देखने लायक है कि बैंक को अभी टाइम लगेगा रिकवर होने में। इसलिए मैंने आपको इसके चार्ट्स एनालाइज किए, इसकी खबर देखी आपने, और इंपॉर्टेंट बात रहेगी अब AGM मीटिंग, तो आपको उससे ज़्यादा एक्साइट नहीं होना AGM मीटिंग से। और अगर डाउनवर्ड आता है तो एफपीओ प्राइस के आसपास काफ़ी अच्छा बेस है, अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो आप वहां पर एवरेजिंग कर लीजिए। अगर आप बहुत हाई प्राइस पर फंसे हुए हैं, जैसे बैंक पहले चलता है डेढ़ सौ या दो सौ पर आप निकल नहीं पाए, तो वहां से आपको एवरेजिंग की राय होगी, क्योंकि आप जानते हैं कि बैंक दो सौ से सीधा बारह आ गया है, जिसकी वजह से इसके शेयर्स बढ़े हैं। पहले वन टेंथ शेयर थे बस, तो एवरेजिंग का काफी अच्छा मौका होगा वहां पर। अगर आप ऑलरेडी अपनी प्रिंसिपल अमाउंट का अस्सी नब्बे परसेंट लॉस कर चुके हैं तो वहां पर थोड़ा बहुत रिस्क टेकिंग एबिलिटी आपको दिखानी पड़ेगी ताकि आप अपनी एवरेज डाउन ले आए। तो ये थी दोस्तों Yes Bank के लेटेस्ट न्यूज और एनालिसिस। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।